हेलो गाईज आप सब कैसे हैं उमीद करते हूं का upbringing ख्यायरा सखुणगे तो दोस्तों आज की क्लास में हम सेखने वाले हैं कलón स्टेप आज की क्लास में हमारी फॉर पिक्सार्ट पर तो हम अपने पिक्सार्ट को उपन करते हैं जैसे कि एक model की मैंने picture Pixar ले import की हुई है जिसमें इसके face के ओपर काफी सारे tattoos बने हुए और कुछ अरफाज लिखे हुए हैं हमें इनको remove करना है एक professional तरीके के साथ कि पता ही ना चले कि इनके यहां पर कोई tattoo बने हुए थे के नहीं ठीक है तो इस topic को समझने के लिए आपको यह class पूरी देखनी होगी समझनी होगी तब जाके आपको clone stamp की समझ आएगी clone stamp का दोस्तों बहुत फाइदा है आपके किसी cloth पर किसी भी जगा पर ऐसे कोई निशान है या ऐसे कोई चीज आप उसे remove करना चाहते हैं तो आप clone stamp से बहुत easily उसे remove कर सकते हैं और उसे वैसा कर सकते हैं जैसा आप चाहते हैं हम अपने pick साथ को यहां से tool menu के इंदर जाएंगे tool menu आपको नज़र आ रहा है इसमें में एक option मिलती है यह वाली option आपको नज़र आ रही है clone stamp की जहां पर मेरा mouse है तो हम इस clone stamp को open करते हैं जैसे हमने clone stamp को open किया तो एक यह देखे यह आपको circle नज़र आ रहा है ठीक है जिसका मतलब है यह है हमारी clone stamp clone stamp जहां कहीं हम stamp लगाएंगे I mean के जहां कहीं हम इसको रखेंगे उसी skin को उठा के यह उस जगा पर लेगा जाएगा जहां अपने brush के साथ से drag करेंगे अब यह एक brush है यह एक razor है यह clear है clear का क्या मतलब है अब मैं इसको बिताता हूं clear का मतलब यह हुआ कि मैंने clone stamp को यहां पर click किया अब automatically यह brush पर आगया अब brush क्या काम करेगा जहां मैंने click किया उस skin को उठा कि यह उस जगा पर ले कर जाएगा जहां मैं brush को इस्तिमाल करूंगा अब देखिएगा यह मैंने brush को इस्तिमाल किया अब यह तो सारी के सारी रिमूव हो जाएगी तो हमने undo करना है clear नहीं करना हमने इस चीज को undo करना है clear नहीं करना इस बात को लाजमी याद रखएगा कहीं ये ना होकिआ आपके सारी मेनत जया जाए अभी हम दुबारा आते हैे clone stamp पर हम यहां से शुरू करेंगे इस टैटू से अभी मैंने क्लोन स्टेंप पर क्लिक किया क्लोन स्टेंप को मैं अभी यहां पर क्लिक करता हूं मैंने क्लोन स्टेंप को इस जगा पर क्लिक किया है दोस्तों ठीक है इस जगा पर ठीक है अभी यह स्किन उठाकर वहां लेगे जाएगा जहां पर हमारे per Max बना होगा है और तेक्ट हमारा रिमुव हो जाएगा अभी आसे ब्रेश की पैदे सेटिंग देख लेतें दोस्तों ब्रेश सर्धी यह है हमारे ब्रेश की ब्रेश का साइज बgriffal तीज परसंतंट तक है और हार्डनस हमारे 75 परसंट हम 75% के जो hardness है उसे थोड़ा कम कर लेंगे ज्यादा जो होती है वो अच्छी नहीं लगती ठीक है तो अभी हम यहां से से यूज करना शुरू करेंगे ब्रेश का साइज थोड़ा सब रहा देते हैं हार्डनेस को थोड़ा सवर कम करते हैं क्योंकि यह देखे ना आपको शायद नजर आ रहा हो जो जब मैंने इस लाइन को इनके किया ऐसे तो यह एजिस से बन गए इनके बहुत ही बुरी से लग यह जितनी हार्डनेस आपके कम होगी उतनी अच्छी से यह जो ट्याटू है यहां कोई भी पिंपल्स है कोई भी दाग है अच्छी से रिमूव होंगी एक दोब फिर हम इसको क्लिक करते हैं स्टैम टूल को आई मिन कलॉन स्टैम को ठीक है यहां फिर इसे क्लिक किया फिर इसलिक यहां क्लिक किया घए कि तो देखियी दोस्तों थोड़ा इसावी गड़ बड़ आया है अध्युक्त फिर लिए इस प्लिक करते है यह यह जो तोर्फ हो ड़िक हो अब लब यहां पर इसे क्लिक किया जहां पर हमारी साफ सकीन है ठीक है अब हम इसे यहां पर ड्राग करेंगे एक दफा पिर जितनी मरतबा I dip इसे components एक को करेंगे बार बार यूज़ सकारेंगे तो उतनी अच्छी खुब सुरथ आपकी सकिन इनकि़ उस जगा पर The जहां पर आप टैटूज यां कोई भी दाग रिमूव कर रहे हैं अगर आप एक दफ़ा इसे दुबा कर उस दाग को ख़तम करने के कोशिश करेंगे तो वो गड़ बड़ी हो सकती है अब हम इस जगा से रिमूव करेंगे इस चीज़को यहां पर क्लिक किया अब हम इस तरफ मसलों को क्लिर करने के लिए मैंने ये वीडियो इसलिए ऐसे बनाई है ताकि आप इसको समझ सकें अगर हम इस चीज़को रिमूव करते कि यह इस जगा पे हमारी टैटू बना था हुआ आईब्रो पर ठीक है अगर हम उसे इस तरफ ऐसे करते तो यह देखे आईब्रो हमार की लिए च्वाब के कलर आप पर आप उसी कलर मुझा के मुटाबिक स्टैम तूल को यूज़की करें ठीक है यहां इसे क्लिक करें यहां पर लेकर चाले से यह देखें दोस्तो अभी यह भी तकरीबन किलियर हो चुका है यह तोड़े से निशान आगी है यह किसके निशान है थे इस यह जो हमारे हेर है इनके निशान है थे कोशिश करें कि थोड़ा सा आसपास रहें और ब्रैश को ज्यादा ऐसे मत फेरें ठाकर निशान ज्यादा तो दोस्तों देखें बहुत ही अच्छे त्रीके के साथ अभी हमने कितने एक दो तीन जगा से टैटू को रिमूफ किया है अभी हम इस जगा से रिमूफ करेंगे कलोन स्टैम पर आए थोड़ी इसकी हाइडनेस और कम करेंगे साइस इतने ही ठीक है यह आपके मर्जिया आ यहां पर क्लिक किया फिर क्लिक किया तक्रीबन तीन से चार मर्दवा उसी ब्रेश को यूज करें और उसके बाद क्लोन स्टैम नहीं लें उस जगा से लें जिस तरह का आपको स्किंग चाहिए और चाहिए अब थोड़े से निशान यहां भी इनकोyim reduce करेंगे size brush का थोड़ा सा कम करेंगे वहीं से क्लिक किया तो अभी ऐसे किया ठीक है यह देखेम अब हमारे तक्रीबन सारा फेस जो है और नज़र आ रहे हैं इनको भी क्लियर करेंगे साइस अब रहा लेते हैं आजने उसको फिलकम कर देते हैं ताके एक स्मूज सा रिजल्ट में मिल सके तो यह नहीं दोस्तो पिच्चर अभी रेडी हो चुकी है एक यहां पर भी है यहां पर इसे क्लिक करते हैं चैला जी तो दोस्तो बस इतना सा गाम था आपको अब इसका मैं भी फॉर रिजल्ट दिखाऊं इसका भी फॉर रिजल्ट है और यह आफ्टर है तो दोस्तो इस तरह की अगर आप करना चाहते हैं पिक्सार्ट पर तो प्लीज मेरी क्लासों को देखें और सारा कुछ आप चांज जाएं अच्छी लगी कि उन्होंने यह अप्शन इसके अंदर दी है तो थैंक यू दोस्तों अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इससे लाइक कीजिए शेर कीजिए कोमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बिलिएगा थैंक्यों